ओके, आप में से ऐसे बहुत से लोग हैं जो गाइडलाइन के हिसाब से अपने height के According Weight चाहते हैं। जैसे एक तो नॉर्मल गाइडलाइन हो गई जो कि डॉक्टर लिखता है, और एक आपकी नेवी वाली हो गई, ओके, इंडियन एयरफोर्स वाली। इन गाइडलाइंस के हिसाब से लोगों की चाहत होती है कि हम इतना बने या हमारा इतना वेट हो। एक्चुअल में क्या हुआ, अभी रिसेंटली मेरी जिम में एक ऐसे ही प्रॉब्लम हुई थी। वो बंदा लगातार फैट लॉस ही फैट लॉस करते चले जा रहा था, जिसकी वजह से फैट लॉस तो अच्छा खासा हो गया था, लेकिन ओवर टाइम तक कैलोरी डेफिशिएंट में रहने के कारण उसका मसल लॉस भी होने लगा। अब एक दिन वो अपना वेट मेजर कर रहे थे वेइंग मशीन पर, तो मैंने उनसे पूछा कि भैया आपकी बॉडी एकदम फिट है तो वेट वगैरह कोई मैटर नहीं करता, आप अपने मसल पर फोकस कीजिए, बॉडी में ये देखिए कि मसल कितनी क्वांटिटी में आ रहा है, क्वालिटी में आ रहा है, वेट का इश्यू छोड़िए, अच्छी बॉडी है, फिट है। बट उन्होंने कहा कि भैया हमें तो ये डॉक्टर के हिसाब से इतना बोला है, बिना किसी बीमारी के, फिजिकल प्रॉब्लम के। अगर ऐसी कोई भी प्रॉब्लम होती तो डॉक्टर के द्वारा जो चार्ट के अकॉर्डिंग बताया है कि भाई साहब इतना वेट होना चाहिए तो आप कीजिए। जब आपकी बॉडी में प्रॉब्लम ही नहीं है तो किस हिसाब से चल रहे हो। अब यहाँ पर मैं ऐसा इसलिए भी बोल रहा हूँ कि कई लोगों की जेनेटिक्स इतने बढ़िया होते हैं कि height के हिसाब से जो वेट बोला है, जैसे कि मान के चलो कोई भी गाइडलाइन में बोला है कि पचपन है, एग्जाम्पल के तौर पर बोल रहा हूँ, बट उससे ऊपर उसका वेट है, लेकिन यहाँ पर उसकी मसल ज्यादा है, फैट परसेंटेज अच्छे खासे डाउन है, जैसे कि बारह फैट परसेंटेज पे या पंद्रह पे, तो वो बॉडी क्या बेकार है? उस बॉडी के अकॉर्डिंग जो मास एक्स्ट्रा है वो बेकार है क्या? नहीं। अब बात रही नेवी की और एयरफोर्स की, जब आपको उसमें जाना ही नहीं है तो आपको इस हिसाब से वेट ले जाने की क्या जरूरत है, बॉडी पे ओवर स्ट्रेस देने की क्या जरूरत है। सो देखिए, अगर आपका कोई भी इनसाइड जॉब में जाना नहीं है, बॉडी में कोई प्रॉब्लम नहीं है और साथ में आपकी बॉडी में अच्छा खासा मास है, नेचुरली फैट परसेंटेज कम है और आपके वो height के ग्राफ को मैच ना करके ऊपर है, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि यहाँ पर सबों की अलग अलग कंडीशंस है। अगर आपको ये वीडियो नहीं समझ में आई कोई बात नहीं, आप इसे दोबारा देखिए। इसमें मैंने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात कही है कि वेट के चक्कर में एक्चुअल में क्या होता है, बहुत सारे लोग बीमार डले हैं बेसिकली वेट लॉस की वजह से। अब यहाँ पर क्या है कि जिम बदनाम हो रही है कि भाई साहब जिम गया था बंदा और बीमार हो गया। तो ये सब चीजें अगर आप डिटेल में देखोगे तो मेरा मानना है आपको काफी कुछ हद तक समझ में आ जाएगा कि आप किस डायरेक्शन में जा रहे हो। I hope आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आई होगी। बाय।